Hello friends, welcome to my channel. So ये हमारा सेकंड वीडियो लेक्चर है regarding with software Revit. Okay, तो फर्स्ट जो वीडियो था उसमें हमने कुछ इंट्रोडक्टरी पार्ट देखा था और जो यूजर इंटरफेस है यानी कि ये जो सब यहाँ पे टैब्स है उनके बारे में एक हमने आ, एक ओवरव्यू उसके बारे में किया था। ओके, तो आज का जो ये पर्टिकुलर वीडियो है तो उसमें जो है हम यहाँ पे यूनिट को कैसे सेटअप करते हैं एंड उसके साथ साथ लेवल्स को हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं, तो इन सब के बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ओके, तो सबसे पहले बेसिकली यहाँ पे जो टेम्पलेट्स है उनमें से उससे हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि हमने पिछले लेक्चर में इसके बारे में डिस्कस किया है, तो आर्किटेक्चरल टेम्पलेट आप तब लोगे जब आपको फीट एंड इंचेस में काम करना है एंड कंस्ट्रक्शन टेम्पलेट आपको मीटर्स या एम एम इन दोनों में से अगर कोई भी आपको चूज करना है या उसमें वर्कआउट करना है तो आपको कंस्ट्रक्शन टेम्पलेट लेनी है। ओके, अगर आप बाय डिफॉल्ट ये दोनों नहीं लेते या दूसरा कौन सा अवेलेबल टेम्पलेट डिफॉल्ट टेम्पलेट नहीं लेते या आप दूसरा कोई लेना चाहते हो तो आप सिंपली न्यू पे यहाँ पे क्लिक करें। ओके, उसके बाद यहाँ पे आर्किटेक्चर एंड कंस्ट्रक्शन टेम्पलेट जो दो डिफॉल्ट है उसके साथ साथ यहाँ पे ब्राउज ऑप्शन में आप जाइए। ब्राउज ऑप्शन में आपको यहाँ पे और भी सारे जो भी कुछ टेम्पलेट्स है वो मिलेंगे। ओके, तो इनमें basically electrical, mechanical, plumbing, then residential structure, ये कुछ यहाँ पे स्टैंडर्ड डिफॉल्ट या स्टैंडर्ड जो है टेम्पलेट्स है। ओके, तो मैं फिलहाल इसको डिफॉल्ट पे रखता हूँ एंड सिंपली इसको ओपन करता हूँ। ओके, और एक बार अगर आप इसको ओपन कर लेते हो तो उसके बाद भी आप यूनिट में जाके उसके जो पर्टिकुलर हमारी ड्राइंग है उसके यूनिट को सेट करके उनको बदल सकते हो। ओके, तो वो हम यहाँ पे आगे जैसे जैसे हमारा लेक्चर बढ़ेगा तो आपको वो बहुत ही ईजिली अंडरस्टैंड हो जाएगा। ओके, तो नाउ यहाँ पे हमें सबसे पहला जो पार्ट देखना था वो लेवल्स, लेकिन उससे पहले जो है जो यूजर इंटरफेस है तो एक बार हम क्विकली उसको रिवाइज कर लेते हैं ताकि जो जिन्होंने वो मिस किया होगा तो वो यहाँ पे इजीली आपको अंडरस्टैंड हो जाएगा। ओके, तो सबसे पहले जो है ये एप्लीकेशन हमारा मेन्यू है या एप्लीकेशन टैब है जिसमें new, open, save, save as, export वगैरह ये कुछ बेसिक चीज़ें होती है। देन ये एप्लीकेशन मेनू के ठीक बाजू में जो है ये क्विक एक्सेस टूल बार है। तो क्विक एक्सेस टूल बार में जो है यहाँ पे ओपन फाइल आप कर सकते हो, देन फाइल को सेव कर सकते हो, अंडू रीडू, देन यहाँ पे measurement between two reference point, then align dimensions. Okay, उसके बाद text, three D view, then section आप ऐड ऑन कर सकते हो, देन थीन लाइंस। ओके, तो ये बेसिक चीजें यहाँ पे होती है। अगर इन क्विक टैब में आप कुछ भी टैब्स या क्विक एक्सेस टूलबार पे कुछ भी अगर आप ऐड करना चाहो, रिमूव करना चाहो तो यहाँ से आप इसको कस्टमाइज कर सकते हो। ओके, तो सिंपली आपको इस एरो पे यहाँ पे एक बार क्लिक कर लेना है एंड देन ये जो पर्टिकुलर ऑप्शन यहाँ पे है तो वो customise quick access tool bar पे क्लिक करके आप उनको कर सकते हो, एडजस्ट कर सकते हो या सिंपली एडिट कर सकते हो। ओके, तो ये हो गया quick access tool bar. Then ये जो फर्स्ट यहाँ पे ऑप्शन है ये है यहाँ पे यहाँ पे आता है आपका टाइटल। ओके, तो पर्टिकुलर जो प्रोजेक्ट आप करते हो तो उसका जो भी कुछ टाइटल होगा तो ये यहाँ पे डिस्प्ले होगा। देन ये जो है यहाँ पे कनेक्शन सेंटर है या सिंपली यहाँ पे आप इस यहाँ से ऑटोडेस्क जो हमारा स्टैंडर्ड यहाँ पे उसका वेबसाइट है उस पर साइन इन कर सकते हो ताकि जो भी कुछ फीचर्स होंगे तो वो आप उसको एक्सेस कर पाओगे। ओके, उसके बाद यहाँ पे आता है मॉडिफाई। मॉडिफाई मतलब सिंपली इस पे क्लिक करते हो, यानी कि कोई भी कमांड आपकी अगर ऑन है उसको एंड करने के लिए एस्केप तो आप करते हो, लेकिन अलॉन्ग विद that आप सिंपली एरो पे भी अगर क्लिक करते हो तो वो जो कमांड है वो एंड हो जाएगी। ओके, और फ्रेशली आप अपने आगे वाले कमांड को यूटिलाइज कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे architecture, structure, insert, annotate, analyse, massing and site, collaborate, view, manage, modify. Okay, तो ये बहुत सारे क्लासिफिकेशन यहाँ पे दिए हैं। पिछले वीडियो में डिटेल डिटेल में हमने इन सब के बारे में देखा है, तो ये रिपीट करने की कोई जरूरत नहीं है। ओके, तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट हमारे लिए है वो है प्रॉपर्टीज एंड then है property sorry project browser. Okay, तो प्रोजेक्ट ब्राउजर एंड प्रॉपर्टीज जो है इन दोनों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। ओके, तो सबसे पहले जो है हम उससे पहले यहाँ पे लेवल्स पे एक बार देख लेते हैं। तो सबसे पहले ये जो आपको व्यू दिख रहा है, ओके, तो ये हमारा प्रोजेक्ट व्यू है और इस व्यू को अगर आप देखेंगे तो ये हमारा टॉप व्यू में यहाँ पे पर्टिकुलर प्रोजेक्ट यहाँ पे ऑन है। ओके, यानी कि डिफॉल्ट जब मैं सॉफ्टवेयर को शुरू करता हूँ तो जो भी टेम्पलेट आपकी होती है तो वो सिंपली यहाँ पे ये ऐसे टॉप व्यू में आती है और यहाँ पे आपको फोर नोड्स दिखाई देंगे। ओके, ये नोड्स आप इसको कह सकते हैं या सिंपली आप इसको कैमरा भी बोल सकते हैं। तो अगर थोड़ा सा मैं इस पे जूम करता हूँ और यहाँ पे अगर देखता हूँ तो ये देखिए व्यूज एलिवेशन नॉर्थ। ओके, यानी कि ये जो पर्टिकुलर डायरेक्शन है ये नॉर्थ डायरेक्शन है। ओके, और ये जो एरो रिप्रेजेंट करता है तो वो यहाँ पे डायरेक्शन जो पर्टिकुलर डायरेक्शन हमारी है प्रोजेक्ट की तो उसको ये रिप्रेजेंट करता है। सिमिलरली जो है यहाँ पे east, west, okay, then north, south, ऐसे यहाँ पे ये चार कोऑर्डिनेट्स है। ओके, तो ये चारों कोऑर्डिनेट्स के बीच में आपको अगर आप ड्राइंग बनाते हो तो आपको बहुत ही इजीली यहाँ पे वर्किंग एनवायरनमेंट आप मेंटेन कर सकते हो। तो आपको जो भी कुछ ड्राइंग बनानी है तो वो आप इसके अंदर बना के रखिए। ओके, तो आपको बहुत ही कन्वीनियंस यहाँ पे होगा ड्राइंग को या मॉडल को डेवलप करने में। ओके, तो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं हमारे प्रोजेक्ट ब्राउजर के साथ। तो सबसे पहले जो व्यू है यहाँ पे, ओके, और ऐसे आप इसको एडजस्ट भी कर सकते हो सिंपली इसको ड्रैग करके। ओके, तो ये व्यूज है यहाँ पे। तो व्यू में अगर मैं जाता हूँ यहाँ पे तो व्यू में मैंने ऑल यहाँ पे किया है, उस पे आपको फ्लोर प्लान्स, सीलिंग प्लान्स, इन दोनों में यहाँ पे कुछ लेवल्स दिख रहे हैं। तो सबसे पहले लेवल क्या होते हैं उसके बारे में एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इस लेवल वन पे क्लिक करता हूँ। ओके, तो जैसे मैं इस पे क्लिक करूंगा फ्लोर पे तो यहाँ पे जो है मुझे पर्टिकुलर टॉप व्यू मेरा ऑन है, तो इसीलिए ये लेवल्स यहाँ पे सीन नहीं होगी। तो इसलिए मैं क्या करता हूँ, एलिवेशंस जो यहाँ पे बिल्डिंग एलिवेशन है उसके कोई भी एक डायरेक्शन को सिंपली ऑन करता हूँ। सपोज मैं यहाँ पे नॉर्थ पे क्लिक करता हूँ। ओके, तो जैसे मैंने नॉर्थ पे क्लिक किया तो आप देख सकते हो हमारा जो डिफॉल्ट व्यू है नॉर्थ का वो यहाँ पे ओपन हो गया है और उसमें जो दो चीजें हमें दिख रही है यहाँ पे, that is level one and second है लेवल टू। ओके, उसके साथ साथ लेवल वन के नीचे जो है कुछ डायमेंशंस लिखे हैं फीट एंड इंचेस में, zero feet zero inches, then level two पे है ten feet zero inches. Okay, तो ये है हमारा लेवल का इंटरफेस या सिंपली ये जो है लेवल्स यहाँ पे है, हमने यहाँ पे ऑन की है। ओके, तो जैसे कि आप देख सकते हो अगर फ्लोर प्लान पे आप जाते हो तो आपको यहाँ पे सिंपली टॉप व्यू मिलेगा।
उसके बाद सीलिंग प्लान जो है उसके बारे में मैं आगे आपको बताऊंगा। तो सीलिंग प्लान का भी अगर आप लेवल ऑन करते हो तो वहां पे भी आपको जो है टॉप व्यू ही देखने को मिलेगा। लेकिन आपको अगर साइड एलिवेशन या लेवल्स को एक्चुअल में अगर आपको फील करना है यानी कि देखना है तो आप सिंपली इन को, ये जो फोर डायरेक्शन है इनमें से एलिवेशन के इन फोर डायरेक्शन में से किसी भी एक को सिलेक्ट कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे मैंने साउथ डायरेक्शन को रखा है और यहाँ पे हमारे लेवल्स आ चुके हैं। अब यहाँ पे लेवल के बारे में बात करते हैं कि आप इसको डेवलप कैसे कर सकते हो या सिंपली इसको एडिट कैसे कर सकते हो। तो ये डिफ़ॉल्ट यहाँ पे दोनों जो लेवल है ये ऑन है। ओके, कुछ कुछ यहाँ पे सॉफ्टवेयर में ये अलग भी लेवल्स हो सकते हैं। ओके, यानी कि फोर लेवल्स फाइव लेवल्स तक भी हो सकते हैं या कम ज़्यादा इसमें हो सकता है। तो ये वर्जन जो यहाँ पे चेंजेस उसमें होते हैं या वैरायटी ऑफ वर्जन्स में वैरायटी ऑफ ये यूज़र इंटरफेस या सिंपली ये स्क्रीन पे जो लेवल्स है वो दिखाई देंगे। ओके, तो यहाँ पे इसको एडिट कैसे करना है वो हम एक बार देखते हैं। तो सबसे पहले लेवल वन या लेवल टू इन दोनों का बेसिक जो डिफरेंस है वो आपको पता भी चल रहा होगा, तो वो एक बार फिर मैं बता देता हूँ। तो लेवल वन और उसका जो डायमेंशन है वो देखिए, वो है जीरो जीरो। ओके, यानी कि ये जो पर्टिकुलर लेवल वन है तो ये जीरो एलिवेशन पे है, यानी कि ग्राउंड लेवल से ये जो हमारा डिस्टेंस है या ये जो हमने लेवल क्रिएट की है या जो भी हम यहाँ पे वर्क करेंगे, जो भी वॉल्स बनाएंगे या जो भी उस पे फ्लोर वगैरह बनाएंगे, तो वो लेवल वन से शुरू होगा, यानी कि जीरो डिस्टेंस से शुरू होगा। ओके, सेम यहाँ पे लेवल टू पे अगर हम जाते हैं तो सपोज मैंने लेवल टू यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। ओके, तो मैं फ्लोर प्लान पे लेवल टू पे जाता हूँ और उसके बाद फिर एक बार हमारा ये पर्टिकुलर एलिवेशन पे इस पे मैं क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे जो है ये लेवल वन, सपोज मैं यहाँ पे फ्लोर प्लान पे कुछ भी बनाना चाहता हूँ लेकिन मुझे वो लेवल वन से स्टार्ट नहीं करना है, लेवल टू से डायरेक्टली स्टार्ट करना है या कुछ डिस्टेंस छोड़ के मुझे मेरा वर्किंग एनवायरनमेंट या वर्किंग मॉडल यहाँ पे बनाना है, तो मैं सिंपली यहाँ पे लेवल टू से उसको स्टार्ट कर सकता हूँ। तो बेसिकली ये जो लेवल्स रहते हैं तो ये हमारे प्रोजेक्ट को या पूरा जो मॉडल हम यहाँ पे बनाते हैं तो उसको डिफरेंशिएट करते हैं। ओके, और इसका जो मेन पर्पस ये भी रहता है कि आप बहुत ही इजीली क्लासीफाई कर सकते हो अपने पूरे मॉडल को। ओके, यानी कि आप प्लिंथ सेपरेटली उसको बना के एडिट कर सकते हो, देन उसके बाद फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर या बाकी जो भी आपके पर्टिकुलर कंपोनेंट होंगे बिल्डिंग के, उनको आप इजीली एडजस्ट एंड क्लासीफाई कर सकते हो। तो इसके बाद सबसे पहले हम देखते हैं इसको आप एडिट कैसे कर सकते हो। तो जैसे ही मैं मेरा कर्सर इस पे ले जा रहा हूँ तो यहाँ पे लेवल एंड उसके बाद जो डायमेंशन है उसके वो भी यहाँ पे सिलेक्ट हो रहा है। तो इन दोनों में से कोई भी एक सिलेक्ट करने के लिए पर्टिकुलर यहाँ पे सपोज मुझे नाम चेंज करना है इस मेरे लेवल का, तो मैं लेवल पे जाऊंगा और उस पर डबल क्लिक करूंगा। ओके, तो जैसे इस पर डबल क्लिक क्लिक आप करते हो तो ये इनेबल एडिटिंग मोड में आ जाता है। तो यहाँ पे मैं सपोज डालता हूँ ग्राउंड लेवल या सिंपली ग्राउंड फ्लोर। ओके, और उसके बाद वन एंड टू, ओके, टू टाइम्स मैंने एंटर किया। तो यहाँ पे एक बार आप देख सकते हो, सपोज मैं कंट्रोल जी करता हूँ, डबल क्लिक मैंने किया और उसके बाद यहाँ पे आया ग्राउंड फ्लोर। ओके, और एक बार मैंने एंटर किया। एंटर करने के बाद यहाँ पे आता है हमें लिख के कि would you like to rename corresponding views, तो सिंपली इस पे यस करना है या सिंपली टू टाइम्स अगर आप एंटर करते हो तो आपका जो नाम है वो एडिट हो जाएगा। ओके, तो ये हमारा हो गया ग्राउंड, ग्राउंड फ्लोर। उसके बाद इसका जो डायमेंशन है वो भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। सपोज मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ, यहाँ पे इसको पूरा सिलेक्ट करके सपोज मैं यहाँ पे डालता हूँ फाइव एंड सिंपली करता हूँ एंटर। ओके, तो आप देख सकते हो ये जो ग्राउंड लेवल था ये यहाँ पे इस पर्टिकुलर पॉइंट पे था। ये देखिए कंट्रोल जी मैंने किया तो ये ग्राउंड फ्लोर जीरो पे था, लेकिन जैसे हमने डायमेंशंस डाले तो ये अपने जो पर्टिकुलर पॉइंट है वहां से ये इलेवेट हो गया। ओके, तो ये ऐसे आप इसको सिंपली डिस्टेंस डाल सकते हो और उसको एडिट भी कर सकते हो। ओके, तो ये ग्राउंड फ्लोर हो गया। उसके बाद लेवल वन जो है यहाँ पे मैं कुछ अलग डालता हूँ। सपोज मैं यहाँ पे डालता हूँ प्लिंथ। ओके, और सिंपली फिर एक बार एंटर करता हूँ तो मुझे यहाँ पे रीनेम के लिए एक बार यस करना पड़ेगा, यानी कि सिंपली टू टाइम्स मैं एंटर करता हूँ तो ये हमारी प्लिंथ यहाँ पे बन गई। ओके, उसके बाद डिस्टेंस है, तो डिस्टेंस आपको अगर बढ़ाना है, सपोज टेन फीट यहाँ पे नहीं चाहिए आपको, तो आप सिंपली इस पर क्लिक कर सकते हैं। एंड सपोज मैं यहाँ पे डालता हूँ फिफ्टीन एंड डबल एंटर करता हूँ या सिंगल टाइम एंटर किया तो भी ये हमारा डिस्टेंस चेंज हो जाता है। तो ये देखिए आप देख सकते हो यहाँ पे ये जो हमारा पर्टिकुलर जो डिस्टेंस है वो यहाँ पे बढ़ चुका है। ओके, तो ये हो गया कुछ बेसिक यहाँ पे इन दोनों लेवल्स के बारे में। लेकिन उसके साथ साथ जैसे कि आप देख सकते हो कि ये जो ग्राउंड फ्लोर या प्लिंथ ये दोनों नाम हमने एडिट किए, तो जैसे ही हम ये एडिट करते हैं और उसको सिंपली सेव करते हैं, यानी कि वो ऑटोमेटिकली जब सेव हो जाता है तो यहाँ पे जो floor plan and ceiling plan है वहां पे भी वही नाम आपको दिखाई देते हैं। ओके, तो यहाँ पे रिवेट में एक प्रॉब्लम आगे चल के ऐसा भी हो सकता है, फिलहाल तो ये दो ही यहाँ पे लेवल्स है इसलिए ज़्यादा कंफ्यूजन होगा नहीं, लेकिन जैसे आप ज़्यादा लेवल्स बनाओगे तो ये सॉफ्टवेयर क्या करता है कि पर्टिकुलरली जो अरेंजमेंट रहती है, यानी कि ग्राउंड फ्लोर हमें पता है कि ग्राउंड फ्लोर यहाँ पे प्लिंथ के नीचे आने वाला है, लेकिन सॉफ्टवेयर जो है इसको अल्फाबेटिकली अरेंज करता है। तो इसीलिए हमें क्या करना रहता है, सपोज मैं ग्राउंड फ्लोर कर रहा हूँ या कोई भी नाम मैं यहाँ पे दे रहा हूँ तो उसके जो है आगे हमें जीरो वन से यहाँ पे ऐसे उसको इनिशिएट कर देना है। तो zero one ground level, okay, then उसके बाद प्लिंथ को अगर मैं कर रहा हूं तो मैं यहाँ पे करूंगा जीरो टू, ओके। तो ये जीरो वन जीरो टू करने से होगा क्या कि जो भी हमारा ये न्यूमेरिकल सिस्टम है तो इस न्यूमेरिकल की वजह से जो हमारा फ्लोर प्लान या सॉफ्टवेयर जो है इस पर्टिकुलर लेवल्स को अल्फाबेटिकली नहीं बल्कि वन टू थ्री ऐसे पूरे सीक्वेंस में करेगा। तो ये चीज़ आप एक बार नोट डाउन कर सकते हैं कि आपको जो भी लेवल का नाम एडिट करना है तो वहाँ पे आप न्यूमेरिकल यूज कर सकते हैं। ओके, या सिंपली यहाँ पे ए फ्लोर या ए बी सी डी ऐसा भी आप कुछ यहाँ पे रख सकते हो। ओके, तो ये हो गया हमारा सिंपल यहाँ पे क्रिएट करना कि सॉरी एडिट करना। ओके, तो यहाँ पे हमने क्या किया, सिंपल एडिट किया। उसके बाद डिस्टेंस जैसे कि आपने देखा कि यहाँ से आप डालते हो, ओके, उसके साथ साथ आप यहाँ से भी उस डिस्टेंस को चेंज कर सकते हो। यहाँ से मैं एक बार करके दिखाता हूँ। सपोज मैंने डाला 20, ओके, तो ये देखिए 20 जैसे, जैसे ही मैंने डाला तो यहाँ पे ये अपना डायमेंशन उसने यहाँ पे बना लिया। ओके, तो ये जो था बेसिक कुछ चीज़ें थी लेवल्स के बारे में। अब हम आगे जाके देखते हैं कि इस लेवल्स को हम ऐड ऑन कैसे कर सकते हैं या सिंपली इसको एडिट कैसे कर सकते हैं। उससे पहले ये जो पर्टिकुलर यहाँ पे साइन है, ओके, लेवल्स का, तो ये, ये वाला जो साइन है वो यहाँ पे नेविगेशन के लिए या सिंपली लेवल का जो है सिंबल होता है। ओके, इस सिंबल को अगर आप आइदर साइड पे भी रखना चाहते हो, यानी कि यहाँ पे भी अगर आपको ये लाना है तो आप सिंपली ये जो आपको बटन दिख रहा है शो बबल, इसमें सिंपली टिक कर देना है। तो जैसे आप टिक करते हो तो जो प्रॉपर्टीज यहाँ पे इस नोड पे या इस पॉइंट पे दिखाई दे रही है तो वो यहाँ पे भी यहाँ पे दिखाई देगी। ओके, उसके बाद अगर आपको इसको इस पर्टिकुलर लेवल को, सपोज इस प्लिंथ लेवल को मुझे एडजस्ट करना है थोड़ा सा, यहाँ पे मैं इसको स्ट्रेच वगैरह करना चाहता हूँ, तो आपको यहाँ पे अगर दिखेगा तो यहाँ पे एक नोड है, उस नोड को आपको, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है एंड उसके बाद ये देखिए आप ऐसे कम ज़्यादा इन पर्टिकुलर नोड्स की हेल्प से कर सकते हो। ओके, आइदर साइड, इस साइड से भी अगर आपको करना हो तो यहाँ से भी आप उसको परफॉर्म कर सकते हो। ओके, लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम ऐसा होता है कि जैसे ही मैंने अभी अभी यहाँ पे इसको करके देखा था, सपोज मैं एक बार फिर करता हूँ यहाँ पे, तो आप देख सकते हो कि दोनों जो आ, हमारे लेवल्स है वो दोनों के दोनों यहाँ पे मूव हो रहे हैं। ओके, तो ये दोनों एक साथ साइमल्टेनियसली मूव ना हो, यानी कि सिंगल टाइम यहाँ पे जो भी मैं मूव कर रहा हूँ उसी पे वो कमांड रहे, तो उसके लिए यहाँ पे ये जो लॉक है इसको आपको सबसे पहले अनलॉक करना पड़ेगा। ओके, और सिंपली जब भी मैं लॉक पे लेके जाता हूँ तो यहाँ पे लिख के आता है क्रिएट और रिमूव अ लेंथ और अलाइनमेंट कॉन्स्ट्रेंट। ओके, तो इस पे मैं एक बार यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये अनलॉक हो जाएगा। और अनलॉक करने के बाद अगर मैं डायमेंशंस आप देख सकते हैं स्ट्रेच वगैरह उसको करता हूँ, यहाँ पे आइदर मैं कम भी कर सकता हूँ या सिंपली यहाँ से उसको बढ़ा भी सकता हूँ। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे कि हमारा जो लेवल है वो ऐसे स्ट्रेच होगा। उसके बाद इस पर फिर एक बार क्लिक करके सिंपली हम इसको लॉक भी कर सकते हैं। ओके, लॉक करने के बाद ये जो है पर्टिकुलर अपने जो ओरिजिनल यहाँ पे उसके डिफॉल्ट सेटिंग थे उस पर आ जाएगा। ओके, तो मैं कंट्रोल जी एक बार कर देता हूँ ताकि ये जो डिफॉल्ट है वहाँ पे रहे। ओके, तो ये हो गया यहाँ पे सिंपली लेवल्स के बारे में। अब ये जो डिफॉल्ट दो लेवल्स थे यहाँ पे वो ऑलरेडी शो कर रहा था, लेकिन अगर आपको और जो लेवल्स है उसको ऐड करना है तो वो आप कैसे कर सकोगे। तो सबसे पहले आर्किटेक्चर आपको ऑन रखना है और वहां पे आपको डाटम में यहाँ पे दिख रहा होगा दो यहाँ पे सब टाइप्स है, that is level and grid. Okay, उसमें से जो लेवल है जो हमें यूज करनी है तो वो आप सिंपली सिलेक्ट कर सकते हो। और जैसे मैं लेवल पे जाके क्लिक करता हूँ या उस पर बटन लेके जाता हूँ तो ब्रैकेट में एल एल करके यहाँ पे लिख के आया है, दैट इज वो जो है उसका पर्टिकुलर जो लेवल है उसका शॉर्टकट की है। तो सिंपली यहाँ पे मैं आ जाता हूँ और एल एल यहाँ पे प्रेस करता हूँ तो ये देखिए यहाँ पे डायरेक्टली वो जो टैब है या कमांड है वो यहाँ पे ओपन हो चुकी है। और ऑटोकैड में जैसे हम कमांड को प्रेस करते हैं, सपोज लाइन है तो हम क्या करते हैं एल एंड सिंपली एंटर करते हैं तो वो कमांड लाइन की शुरू हो जाती है। लेकिन यहाँ पे आपको सिर्फ इनिशियली यहाँ पे अल्फ़ाबेट सिर्फ यहाँ पे पुट करने होते हैं। तो जैसे आप एल एल डालते हो तो ऑटोमेटिकली ये आ जाता है, आपको एंटर वगैरह करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। ओके, तो एक बार मैं यहाँ पे जो है एक्सकेप करता हूँ और एक्सकेप जब आप करोगे तो वो टू टाइम्स करिएगा ताकि वो प्रॉपरली जो है एग्जिट हो सके कमांड से। तो मैं एक बार आर्किटेक्चर में गया, उसके बाद डाटम में यहाँ पे आपके पास लेवल्स है। ओके, तो सिंपली मैंने लेवल पे एक बार क्लिक किया। तो जैसे ही मैं लेवल पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो लेवल है यहाँ पे ये स्टार्ट हो रही है बनना। ओके, और ये जो है ये इसने पर्टिकुलर डाटम पॉइंट यहाँ पे या बेस पॉइंट इस, इसने कंसिडर किया है। उसके बाद जैसे मैं इसको यहाँ पे कम ज़्यादा करता हूँ तो ये देखिए आप यहाँ से यहाँ तक, ओके, या आइदर अपवर्ड डाउनवर्ड इसको यहाँ पे पॉइंट को पॉइंट से लेके स्टार्ट कर सकते हो। सपोज मैं यहाँ से डालता हूँ ट्वेंटी एंड सिंपली एंटर करता हूँ। तो जैसे ही मैंने ट्वेंटी डाला तो ये देखिए यहाँ से एक नोड यहाँ पे दिखाई दे गया। ओके, और मैंने ट्वेंटी डाला था लेकिन वो ट्वेंटी इस पर्टिकुलर पॉइंट से डाला था, तो ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी यानी कि ग्राउंड लेवल से ये जो है टोटल फोर्टी होगा। तो लेवल थ्री जो है हमारी यहाँ पे ग्राउंड लेवल से फोर्टी आएगी, तो वो यही यहाँ पे फोर्टी भी डिस्प्ले होगा। ओके, उसके बाद मैंने डिस्टेंस डालने के बाद यहाँ पे सिंपली एक बार मैं फिर से क्लिक करूंगा ताकि ये अलाइन यहाँ पे रहे। ओके, एंड उसके बाद जो है यहाँ पे इसको हम आगे भी एक्सटेंड कर सकते हैं। सपोज यहाँ तक अगर हमें एक्सटेंड करना है इस नोड तक, तो यहाँ तक हम लेके आएंगे एंड सिंपली उसको क्लिक करेंगे। ओके, तो ऐसे इनको यहाँ पे हम जो है हमारी जो लेवल है नेक्स्ट लेवल उसको ऐसे हमने सिंपली क्रिएट किया है। उसके बाद मैं एक्सकेप कर देता हूँ, टू टाइम्स एक्सकेप करूंगा। ओके, और उसके बाद यहाँ पे जो है इस पर्टिकुलर लेवल को मैं ये नाम वगैरह उसका एडिट करूंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले ये जो है हमारे इस साइड से जो है हम यहाँ पे उसको नाम वगैरह देते आ रहे हैं। तो सपोज इस साइड पे मुझे चाहिए तो मैं सिंपली यहाँ पे क्लिक करूंगा, देन ये जो चेक बॉक्स है उस पर एक बार क्लिक कर दूंगा। तो ये जो मेरा यहाँ पे पर्टिकुलर डायमेंशन सॉरी टेक्स्ट जो है वो यहाँ पे आ जाएगा। ओके, टेक्स्ट भी आ जाएगा and along with that dimension भी आ जाएगा, तो उसको मैं सिंपली एडिट कर सकूंगा। तो सपोज यहाँ पे हमने ग्राउंड फ्लोर बना लिया, उसके बाद प्लिंथ बना लिया, देन जो नेक्स्ट है यहाँ पे, तो सपोज हम उसको बनाते हैं यहाँ पे first floor. Okay, first floor. Okay, लेकिन उसके पहले आपको जीरो थ्री डालना जो है वो इसेंशियल है। वो क्यों है ये अभी अभी मैंने बताया, ताकि आपका जो फ्लोर प्लान है या सॉफ्टवेयर जो है वो इसको सीक्वेंस वाइज जो है वो शो करे। तो यहाँ पे प्लिंथ हो गया, उसके बाद मैं डालता हूँ first floor. Okay, and simply यहाँ पे टू टाइम्स एंटर करूंगा तो यहाँ पे ये आ गया जीरो थ्री फर्स्ट फ्लोर। देन उसके बाद डिस्टेंस है, अगर मुझे वो एट ए टाइम चेंज भी करना पड़ेगा, सपोज मैं थर्टी डालता हूँ यहाँ पे, तो ये देखिए ऐसा ये हम कर सकते हैं। ओके, एंड सेम चीज़ जो है यहाँ पे इस पर्टिकुलर चीज़ को टिक अनटिक करके आप दोनों साइड पे इसके जो ये पर्टिकुलर हमारा लेवल का सिंबल है इसको भी ला सकते हो। ओके, एंड बाकी सब एडिटिंग वगैरह इसमें परफॉर्म कर सकते हो। अभी यहाँ पे मैं फिर एक बार यहाँ पे व्यू पे क्लिक करता हूँ। ओके, और व्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे थ्री डी व्यू में जाता हूँ।
ओके, तो थ्री डी व्यू में अगर हम जाते हैं तो फिलहाल हमें, हमने जो है वॉल वगैरह कुछ क्रिएट नहीं की है, तो इसीलिए यहाँ पे ये कुछ शो नहीं करेगा। ओके, तो यहाँ पे एक बार फिर मैं हमारा जो पर्टिकुलर लेवल है उस पर मैं एक बार क्लिक करता हूँ। तो सपोज मैं साउथ पे यहाँ पे गया तो यहाँ पे देखिए ये हमारे जो लेवल्स है ये बन चुके हैं, यानी कि हमारे जो भी कुछ एडिटिंग थी या लेवल्स है वो यहाँ पे प्रॉपरली बन चुके होंगे। उसके बाद मैं ईस्ट एलिवेशन पे जाता हूँ तो ईस्ट एलिवेशन में भी आपको जो है यहाँ पे ये क्रिएट दिखेगा। देन नॉर्थ है, साउथ है, वेस्ट है। ओके, तो इनमें भी ये पर्टिकुलर हमारी जो यहाँ पे एलिवेशंस है या जो लेवल्स है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुकी होंगी। ओके, तो ये कुछ बेसिक चीज़ें थी जिसके जिसको यूज़ करके आप हमारा अपना जो पर्टिकुलर प्रोजेक्ट है वो उसको कंटिन्यू कर सकते हो लेवल्स में। ओके, उसके बाद मैं फिर एक बार आर्किटेक्चर में यहाँ पे आ जाता हूँ। ओके, और जो मैंने यहाँ पे लाइन को सिलेक्ट किया है इसको, ओके, तो इसमें अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं मैनेज में जाता हूँ एक बार। ओके, तो यहाँ पे ये बेसिक जो है वो लेवल क्रिएट करना हो गया। उसके बाद एक बार फिर मैं यहाँ पे डबल एल करता हूँ, या सिंपली आप यहाँ से विदाउट शॉर्टकट भी जा सकते हो। तो यहाँ पे एक जो चीज़ थी वो ये बताने लायक है कि ये जो पर्टिकुलर लेवल है यहाँ पे एक मेथड जो अभी अभी हमने देखी, यानी कि सिंपली आपको पॉइंट को सिलेक्ट करना है देन ड्रैग वगैरह करते जाना है। लेकिन सपोज अगर यही प्लान अगर मैं ऑटोकैड में बनाता रहता तो हम क्या कर सकते थे, तो सिंपली हम ऑफसेट यूज कर सकते थे एंड बेसलाइन कोई भी पकड़ के वहां से सिंपली ऑफसेट दे सकते थे। तो ये सेम चीज हम यहाँ पे रिवेट में कैसे परफॉर्म कर सकते हैं तो उसके बारे में एक बार हम देख लेते हैं। तो सपोज यहाँ पे ये जो पूरा प्रोसीजर है, यानी कि पर्टिकुलर यहाँ पे पॉइंट सिलेक्ट करना, उसके बाद पॉइंट को ड्रैग करना, ओके, उसके बाद फिर एक बार जाके लेंथ को पूरा एडजस्ट करना, उसके बाद डिस्टेंस वगैरह सेट करना, अगर ये पूरा जो प्रोसीजर मुझे अवॉइड करना है एंड सिंपली ऑफसेट करना है तो यहाँ पे आप जैसे ही एल एल करते हैं, मैं एक बार फिर रिपीट करता हूँ। सपोज मैंने डबल एस्केप यहाँ पे कर दिया, ओके, तो फिर एक बार हम एल एल यहाँ पे टाइप करते हैं तो यहाँ पे हमारा जो कमांड है वो ऑन हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ये ऑफसेट है, ओके, और ऑफसेट जो है वो जीरो, यहाँ पे जीरो पे सेट है। तो सपोज मैं यहाँ पे जाता हूँ और उसको करता हूँ टेन, ओके, और टेन करने के बाद यहाँ पे हमें ये जो फर्स्ट ऑप्शन दिख रहा है वो सिंपल लाइन का था, यानी कि हमें हमने अगर ये सिलेक्ट किया तो ये सिंपल लाइन बाय लाइन हमें ड्रॉ करना पड़ेगा। लेकिन उसके ठीक बाजू में जो ऑप्शन है वो है पिक लाइंस। तो यहाँ पे क्या करता है, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में भी आप पढ़ सकते हो उसको डिटेल में, ओके। तो पिक लाइन जब हम सिलेक्ट करते हैं तो हम सिंपली उस पर्टिकुलर लाइन को या जो भी हमारी लेवल है उसको पर्टिकुलर लाइन को पिक करके, यानी कि पर्टिकुलर रेफरेंस लाइन से उसको ड्रॉ कर सकते हो। तो मैंने सिंपली इस पर क्लिक अभी भी किया है पिक लाइन पे।
तो यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे जो है मैंने ऑफसेट भी डाला है 10। ओके, तो यहाँ पे मैं पिक लाइन पे जाता हूँ एंड सिंपली ये लाइन मैंने पिक की, तो यहाँ पे आइदर अपवर्ड आप कर सकते हो या डाउनवर्ड। डाउनवर्ड अगर करना है तो इस लेवल से तो यहाँ पे दोनों यहाँ पे मर्ज हो जाएंगे, तो मैं इस लेवल पे करता हूँ। ये देखिए यहाँ पे डाउनवर्ड भी आप कर सकते हो। तो मैं सिंपली यहाँ पे ये जो हमारे पर्टिकुलर लेवल 3 है, ओके, यह यहाँ से मैं सिंपली इस पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे मैंने क्लिक किया तो यहाँ से 10 जो है यहाँ पे डिस्टेंस आ गया है। ओके, उसके बाद आइदर अपवर्ड आप कर सकते हो या डाउनवर्ड भी कर सकते हो। तो जैसे डाउनवर्ड करने की कोशिश करता हूँ तो आप देख सकते हो ये जो नीचे वाली लाइन है, ओके, ये वाली आप देखिए, तो ये इस पे एक और मर्ज यहाँ पे हो जाएगी। लेकिन ये चीज़ आपको अवॉइड करनी है, तो आप जब भी यहाँ पे लेवल्स क्रिएट करोगे तो वो one by one step by step बहुत ही ईजिली आप करो, ताकि यानी कि बहुत ही आराम से आप करो, ताकि जो भी आपके मिस्टेक है वो अवॉइड हो जाए। क्योंकि बाद में लेवल्स अगर आप बना के रखते हो तो उसको एडिटिंग में आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि मॉडल आप ऑलरेडी डेवलप कर चुके होते हैं तो एडिटिंग करना थोड़ा सा लेंदी हो जाता है। ओके, तो ये आप यहाँ पे सिंपली ऑफसेट मेथड से इसको ड्रॉ कर सकते हो। एक बार फिर मैं एक्सकेप करता हूँ इसको, सब कमांड को, उसके बाद डबल एल करता हूँ तो यहाँ पे ऑफसेट है। यहाँ से मैं सपोज 20 डालना चाहूँगा इस बार, तो 20 मैंने डाला। देन यहाँ पे pick lines, okay, pick line पे जाके यहाँ से देख सकते हैं आप, तो थोड़ा सा डिफरेंस आपको पता चल रहा होगा कि यहाँ से 10 का हमने लिया था एंड यहाँ से 20 है, तो ये थोड़ा सा उसके ऊपर है। ओके, तो ये यहाँ पे हो गया बेसिक लेवल को फॉर्म करना, और ये जो एडिटिंग है इसका नाम वगैरह इसके बारे में हमने पर्टिकुलरली अभी भी डिस्कस किया है। ओके, तो एक बार मैं इस लेवल को जो है यहाँ पे एक बार टिक कर देता हूँ ताकि ये इस बार भी यहाँ पे भी आ जाए। ओके, तो ये हमारे लेवल्स यहाँ पे क्रिएट हो चुके हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट यहाँ पे है, यहाँ पे यूनिट्स के बारे में एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। तो यूनिट्स को ऑन करने के लिए यहाँ पे आपको सिंपली यूएन यहाँ पे करना है, क्लिक करना है या सिंपली टाइप करना है। तो यूएन जब आप करते हो तो आपकी यूनिट जो है यहाँ पे डिस्प्ले होने लगते हैं। तो यूनिट्स में जो है बेसिकली यहाँ पे होता है length, then area, volume, angle, slope, currency, mass, density. Okay, तो ये एरिया वगैरह और अबोव ये जो भी है तो वो बाद में जब हम मॉडलिंग में बात करेंगे तो वहाँ पे वो हम यहाँ पे इसको कैलकुलेट या यूटिलाइज कैसे करते हैं वो देखेंगे। फिलहाल हमें लेंथ यहाँ पे जो है वो यहाँ पे हमने यूज़ किया है, तो लेंथ के बारे में एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो है यूनिट्स है एंड उसका फॉर्मेट है। तो सपोज लेंथ है और यहाँ पे फॉर्मेट यहाँ पे है, तो मैं इस फॉर्मेट में अगर क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हो यहाँ पे आप उसकी यूनिट जो है वो चेंज कर सकते हो। तो सपोज मैं यूनिट्स पे यहाँ पे जाता हूँ तो फीट एंड फ्रैक्चर इंचेस जो हमारे डिफॉल्ट हमने सेट किया है वो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। उस पर एक बार फिर अगर मैं क्लिक करता हूं तो आपको decimal feet, then feet and fraction inches, then decimal inches, fraction inches, meters, decimeters, centimeters, millimeters, meters and centimeters, ये सारे यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे आएंगे। ओके, उसके बाद जो है राउंडिंग। राउंडिंग का मतलब क्या होता है, टू द नियरेस्ट, यानी कि सपोज अगर ये यहाँ पे 6 inches, to the nearest 6 inches, इसकी बात मैं करता हूँ।
तो सपोज मेरा डायमेंशन मैंने अगर ड्रॉ किया है वन और वो आ गया वन फीट फोर इंचेस। ओके, तो एक्चुअल में अगर मैं टाइप कर रहा हूँ वन या ड्रॉ कर रहा हूँ वन फीट फोर इंचेस, तो एज मैंने यहाँ पे अगर सेट किया कि टू द नियरेस्ट सिक्स इंचेस, इसका मतलब ये होगा कि जो भी मेरा ड्राइंग होगा तो one point one one feet four inches वो एक्चुअल था, लेकिन वो जब ड्रॉ होगा तो वो वन फीट सिक्स सिक्स इंच यहाँ पे शो करेगा। ताकि ये क्यों करेगा, क्योंकि मैंने ये जो हमारा राउंडिंग है वो टू द नियरेस्ट सिक्स किया होगा। Okay, same to the nearest मैं वन फीट करता हूँ, तो सपोज मैंने मेरा जो कुछ डायमेंशन आ गया सपोज एट इंचेस, ओके, तो एट इंचेस नियर है वन फीट के सपोज, तो वन फीट जो है यहाँ पे वो सिंपली उसको शो करेगा। तो राउंडिंग जो है वो यहाँ पे आपको यहाँ पे आइदर वन इंच रखनी है या हाफ इंच पर आप रख सकते हो। तो या इस केस में मैं हाफ इंच इसको रखूंगा। ओके, तो आ, और भी यहाँ पे प्रिसीजन इस पे मेंटेन होगा। उसके बाद अगर यूनिट्स को चेंज करना है यहाँ पे हमको, तो यहाँ पे फीट एंड इंचेस में जाने के बाद यहाँ पे मैं सपोज इसको चेंज करना चाहता हूँ मिलीमीटर्स में, तो मैं सिंपली मिलीमीटर पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ। ओके, राउंडिंग जो है यहाँ पे उसकी नियरेस्ट यहाँ पे जीरो डेसिमल प्लेसेस पे ही मैं रखने देता हूँ जैसे वो डिफॉल्ट है। यूनिट सिंबल है उस पर आपको एक बार क्लिक करना है एंड यहाँ से एम एम में जाना है। ओके, तो यहाँ पे मिलीमीटर्स हो चुका है और यूनिट सिंबल जो है वो एम एम हो चुका है। उसके बाद सिंपली हम ओके करेंगे। ओके, ओके करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे जो पूरा फीट एंड इंचेस में यहाँ पे शो कर रहा था फ्रैक्शन हमारा या डायमेंशंस, तो ये लेंथ जो है वो एम एम में आ चुकी है, दैट इज वन टू थ्री फाइव यहाँ पे एम एम करंटली यहाँ पे शो कर दिया है। तो उसके बाद फिर एक बार मैं ओके करता हूँ। ओके, तो जैसे मैं ओके करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो आप, ये देखिए ये जो हमारा पर्टिकुलर लेवल है वो एम एम में यहाँ पे आ गया है। ओके, यानी कि आप पूरा वर्क अगर दोनों में कंटिन्यू करना चाहते हो, यानी कि एम एम में सपोज ये वाला फर्स्ट है zero M M ground floor, okay, उसके बाद यहाँ पे सेकंड फ्लोर जो लेवल है वो six zero nine six M M है। ओके, तो सिंपली मैं इसको डबल क्लिक अगर करता हूँ एंड थ्री थाउजेंड डालता हूँ, ओके, तो यहाँ से ये देखिए ये जो हमारा पर्टिकुलर लेवल है तो ये यहाँ पे आ चुका है। लेवल नाइन क्यों क्रिएट कर हुआ है, क्योंकि हमने अभी भी उस पर ऑफसेट किया है तो बहुत सारे लेवल्स यहाँ पे ऑटोमेटिकली क्रिएट हुए हैं। ओके, तो उसका भी आपको ख्याल रखना है कि स्टेप बाय स्टेप आपको एक एक लेवल बनाते जाना है। ओके, और प्रिसीजन को मेंटेन करना है। ओके, तो यहाँ पे ये एम एम हो गया। उसके बाद अगर मैं सपोज चाहता हूँ कि मैंने कुछ एम एम में जो मेरा डायमेंशनल डायमेंशंस थे वो मैंने डाल दिए, लेकिन मुझे वो कन्वीनियंट नहीं हो रहा है, मुझे फिर से चेंज करना है, तो मैं फिर एक बार यूएन को यहाँ पे जाऊँगा, यूएन में, एंड उसके बाद यहाँ पे जो लेंथ है इस पे मैं क्लिक करूंगा। देन यहाँ से जो है feet and fractional inches to the nearest यहाँ पे आप बदल भी सकते हो आपके कन्वीनियंट से, एंड सिंपली हम ओके यहाँ से एक बार ओके करेंगे एंड इस टैब पे एक बार ओके करेंगे। ओके, और थोड़ा यहाँ पे लोड लोड होने के बाद यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे ये जो feet and inches that is level nine जो हमारा थ्री थाउजेंड एम एम पे था तो वो यहाँ पे हो चुका है nine feet and ten inches. Okay, तो सिमिलरली आप जैसे भी आगे आगे यहाँ पे ड्राइंग वगैरह बनाते जाओगे तो उसमें आपको और भी प्रिसाइजली ये सब यहाँ पे आता जाएगा। ओके, तो ये पर्टिकुलरली यहाँ पे यूनिट्स के बारे में था और लेवल्स को आप कैसे सेट कर सकते हो कर सकते हो उसके बारे में था। ओके, तो ये कुछ बेसिक चीज़ें थी लेवल एंड यूनिट्स के बारे में, तो आप इनको प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा ताकि आपको बहुत ही कन्वीनियंटली ये जो है सब यहाँ पे आ जाए। ओके, उसके बाद अगर मैं सपोज ये वाला जो लाइन है इसको सिलेक्ट करता हूँ, तो सिलेक्ट करने के बाद ये जो प्रॉपर्टीज़ है, ओके, प्रॉपर्टीज़ में आप एक बार देख ली, देख सकते हैं। यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ में क्या होता है, पर्टिकुलर जो भी ये लाइन होता है या जो भी हमारा कंपोनेंट होता है तो उसकी जो प्रॉपर्टीज़ रहती है यानी कि उसका कॉन्फ़िगरेशन जो है वो हमें शो होता है। तो सपोज मैंने इस पर क्लिक किया है, या मैं इस पे भी कर लेता हूँ, सपोज यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि लेवल 1/4 हेड, ओके, तो ये जो है ये लेवल है, उसका बाद उसके बाद 1/4 हेड उसका पर्टिकुलर हेड है, तो ये सब उसकी प्रॉपर्टीज यहाँ पे आ गई। उसके बाद एलिवेशन उसका कहाँ पे है, तो 0 फीट पे है, यानी कि हमें यहाँ पे भी दिख रहा है और यहाँ पे भी कंफर्म हो रहा है इस प्रॉपर्टीज बार की वजह से कि ये 0 फीट पे एलिवेटेड है। देन उसके डायमेंशंस, देन उसका नाम जो है यहाँ से भी आप एडिट उसको कर सकते हो। देन ये स्ट्रक्चरल है या बिल्डिंग स्टोरी है, ओके, उन दोनों के बारे में हम आगे जाके डिस्कस करेंगे, तो ये हमें यहाँ पे पता चलता है। उसके बाद ये जो छोटा यहाँ पे टैब है दैट इज एडिट टाइप, तो इस पर अगर आप क्लिक करते हो तो ये देखिए यहाँ से आप क्या कर सकते हो, इस पर्टिकुलर लाइन को जो है एडिट कर सकते हो। ओके, तो सपोज यहाँ पे है ये लेवल है, इसको मुझे मुझे एडिट करना है, तो यहाँ पे एलिवेशन, ये जो कांस्टेंट है एलिवेशन बेस, ओके, उसके बारे में फिलहाल तो कोई हमें ज़रूरत नहीं है। उसके बाद ग्राफिक्स में अगर हम थोड़े से चेंज करना चाहें तो यहाँ पे देख लेते हैं। तो ग्रा, ग्राफिक्स में सबसे पहला आता है लाइन वेट। ओके, तो लाइन वेट जो है सिंपली यहाँ पे 1 रखा है, तो मैं इसको एक बार 10 करके देखता हूँ या थोड़ा सा इसको बढ़ा देता हूँ। सपोज मैं 10 करता हूँ, 10 करने के बाद अगर आप अप्लाई पे क्लिक करते हो तो ये देखिए ये जो लाइन है अभी अभी आपने देखा कि एक बहुत ही थिन लाइन थी, लेकिन अब यहाँ पे उसकी थिकनेस जो है वो बढ़ चुकी है। उसके बाद फिर एक बार मैं उसको कर देता हूँ 1 पे। ओके, तो ये मैंने इसको 1 किया एंड देन सिंपली अप्लाई किया, तो ये देखिए फिर एक बार ये हमारे जो डिफॉल्ट यहाँ पे उसका साइज था वहाँ पे वो आ गया। तो यहाँ पे लाइन वेट आप एडजस्ट कर सकते हो। देन कलर की बात करें तो सपोज आपको कुछ यहाँ पे कलर एस्थेटिक के लिए चाहिए, तो सपोज मैंने रेड लग, यहाँ पे रखा एंड सिंपली अप्लाई किया, तो ये देखिए सारे लेवल जो है वो पर्टिकुलरली यहाँ पे रेड कलर में आ गए। ओके, देन यहाँ पे लाइन पैटर्न जो है वो ग्रिड लाइन यहाँ पे हाफ इंचेस ऐसा दिखाया है। तो यहाँ पे और भी सारे ऑप्शन है, that is dot double dash. Okay, उसके बाद अगर हम नीचे जाए तो हिडन लाइन वगैरह ये सब आपको यहाँ पे दिख जाती है। सपोज मैं यहाँ पे करता हूँ यहाँ पे centre line, okay, five by eight inches and simply apply करता हूँ। ओके, तो ये देखिए यहाँ पे जो पर्टिकुलर यहाँ पे सेंटर लाइन है वो हमारी ड्रॉ हो गई है। ओके, उसके बाद अगर मुझे और भी कुछ एडिट करना है, सपोज मैं डैश करता हूँ एंड अप्लाई करता हूँ, तो ये देखिए यहाँ पे सिंपली यहाँ पे डैश वाली लाइन भी यहाँ पे आ गई है। तो आप यहाँ पे कुछ बेसिक जो प्रॉपर्टीज है वो उनकी चेंज कर सकते हो। Then symbol at one Default symbol at two default, तो इसके बारे में हमने अभी भी डिस्कस किया। तो सपोज यहाँ पे ये जो दोनों या सिम्बॉल्स है इसके बारे में एक बार देख लीजिए। तो ये सिंबल एट वन एंड अगर मैं क्लिक करता हूँ एंड देन अप्लाई करता हूँ तो ये देखिए एक ही एंड पे जो है सिम्बॉल्स को दिखाई देंगे। ओके, अ, मतलब डिफॉल्ट जो है वो यहाँ पे साइड्स यहाँ पे आप इससे सिलेक्ट कर सकते हो, यानी कि ये जो हमारे सिम्बॉल्स है एलिवेशन के जो हमने यहाँ पे पहले ही एडिट करे हैं तो वो बाय डिफॉल्ट आप यहाँ पे ऑन या ऑफ कर सकते हो। ओके, तो ये यहाँ पे हो गया इस पर्टिकुलर प्रॉपर्टीज के बारे में। तो सिंपली मैं यहाँ पे इसको कैंसिल कर देता हूँ। ओके, तो ये हमारा जो था बेसिक यहाँ पे एलिवेशन के बारे में था या सिंपली लेवल्स बनाने के बारे में था एंड यूनिट सेटअप के बारे में था। ओके, तो आगे जो वीडियोस होंगे उसमें हम यहाँ पे वॉल्स डाल के एक्चुअल में वर्क कैसे परफॉर्म करेंगे उसके बारे में डिस्कस करेंगे। ओके, तो ये ग्राउंड जो लेवल्स वगैरह है इसकी आप प्रैक्टिस करिएगा ताकि आपको बहुत ही प्रिसाइजली, अ, जो है, अ, आपका जो ड्राइंग है वो बनता जाए। ओके, तो ये यूनिट्स एंड लेवल्स के बारे में था। अगले वीडियो में हम यहाँ पे आगे बढ़ेंगे। तो thank you so much for watching this video. Stay tuned and please like, share and subscribe.